हाय फ्रेंड्स, मैं धनजीत कुमार, मैं आप लोगों के सामने SET-5 लेकर के आया हूं, जिसमें केवल जीके, जीएस और जीए के प्रश्न होंगे, वो भी रेलवे द्वारा पूछे गए पिछले कई एग्जाम्स में NTPC, group D, ALP technician, JE वगैरह वगैरह एग्जाम में रेलवे द्वारा पूछे गए प्रश्न हैं और और भी कई एग्जाम से ये क्वेश्चन टच करते हैं। तो आप लोगों को सामने जीके, जीएस और जीए का ही मैं इसमें 100 क्वेश्चंस का ये सेट है, तो आप लोग अपना देख देखते रहिएगा और नीचे बताइएगा लास्ट में कमेंट करके कि, कि कितना अटेम्प्ट आप लोगों ने किया है। ठीक है, तो चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को एक बात बोलना चाहता हूं, अगर आपने पहले नहीं देखा 1 2 3 4, तो आप लोग जा करके चैनल के प्ले लिस्ट में महत्वपूर्ण सामान्य विज्ञान के नाम से प्ले लिस्ट बना हुआ है, वहाँ पर देख सकते हैं। तो चलिए हम इसको पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, खजुराहो के स्मारक कहाँ पाए जाते हैं? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मध्य प्रदेश। 2 नंबर क्वेश्चन है, स्वराज्य पार्टी के संस्थापक कौन थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मोतीलाल नेहरू। अगला क्वेश्चन है 3 नंबर, विश्व कप क्रिकेट में लगातार 4 शतक लगाने वाला पहला क्रिकेटर कौन था? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कुमार संगकारा। 4 नंबर क्वेश्चन है, भारत किस समय में ब्रिटिश साम्राज्य के यहाँ पर होगा प्रत्यक्ष शासन के अधीन आ गया था? यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन बी, अठारह सौ अंठावन ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा को खाली स्थान के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा उच्च सदन यानी अपर हाउस। ठीक है, ऑप्शन सी। 6 नंबर क्वेश्चन है, यूरो किसकी मुद्रा है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यूरोपीय यूनियन की। अगला क्वेश्चन है 7 नंबर, किस भारत पाक युद्ध के बाद ताशकंद घोषणा की हुई थी? मतलब ताशकंद घोषणा किस भारत पाक युद्ध के बाद हुई थी? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 1965। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने 2016 का अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप जीता है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, वेस्ट इंडीज। यहाँ पर 9 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, स्वतंत्रता की प्रतिमा स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी कहाँ स्थित है? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा न्यूयॉर्क, ऑप्शन डी। 10 नंबर क्वेश्चन है, भारत का पहला सुपर कंप्यूटर किसे माना जाता है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, परम 8000। अगला क्वेश्चन है 11 नंबर, नागालैंड की राजधानी कौन सी है? तो यहाँ पे आप लोगों को नीचे कमेंट में बताना है। ठीक है, यहाँ पे चारों ऑप्शन दिए गए हैं, आप लोग क्वेश्चन के साथ यहाँ पर उत्तर लिखिएगा। ठीक है, नीचे तभी अगला वीडियो में नाम लिया जाएगा। 12 नंबर क्वेश्चन है, एनजीटी का पूरा नाम क्या है? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा option D, national green tribunal tribunal. 13 number question है, फरवरी 2016 में 100 वर्ष पूर्ण करने वाले बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मदन मोहन मालवीय। 14 नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे, सिंधु घाटी की सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ईंट के बने भवन।
पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, कंपाइलर क्या है? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सॉफ्टवेयर। सोलह नंबर क्वेश्चन है, पृथ्वी के थलीय क्षेत्र में भारत का हिस्सा कितना है लगभग? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दो दशमलव चार परसेंट, ठीक है। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, बांग्लादेश की थलीय सीमा किसके साथ है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भारत और म्यांमार के साथ। अठारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, उस चीनी राष्ट्रपति का नाम क्या है जिसने 2015 में भारत का दौरा किया था? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा शी जिनपिंग, यानी झी जिनपिंग, ठीक है। इसका नाम पढ़ने नहीं आ रहा, झी जिनपिंग, जिनपिंग याद रखना। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, आईसीटी किसका संक्षिप्त नाम है? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा option D information and communication technology. बीस नंबर क्वेश्चन है, 2012 के ओलंपिक में अधिकतम स्वर्ण पदक किस देश ने जीता था? यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अमेरिका। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, भारत द्वारा नवंबर 2015 में लॉन्च किया गया संचार उपग्रह कौन सा है? यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जी सेट फिफ्टीन। बाईस नंबर क्वेश्चन है, किस मुगल सम्राट ने दीन इलाही की घोषणा की? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन डी अकबर। तेईस नंबर क्वेश्चन है, हमारे राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को किसने लिखा है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बंकिम चंद्र चटर्जी। अगला क्वेश्चन है चौबीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी फिलिस्तीनी क्षेत्र इजराइल का हिस्सा कभी नहीं था। संसार पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, संसार त्याग के पहले बौद्ध धर्म के संस्थापक का नाम क्या था? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना मानव जाति के इतिहास में सबसे बड़ा मील का पत्थर बन गई क्योंकि उसमें स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के युग की शुरुआत की? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सत्रह सौ नवासी में फ्रांसीसी क्रांति। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, प्रथम मध्यकालीन शासक जिसने कृषि मंत्रालय की स्थापना किया था? यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा Muhammad bin Tughlaq, option B. अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, रानी विक्टोरिया ने कब घोषित किया कि भारतीय प्रशासन ब्रिटिश शासन के तहत होगा? यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए एक नवंबर अठारह सौ अंठावन। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, ब्रिटिश काल में किसके शासन काल में, मतलब किसके कार्यकाल में या शासन काल में के दौरान भारत में पहली बार जनगणना आयोजित किया गया था? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा option C Lord Mayo. Video को प्लीज़ आप लोग स्किप ना करें, वीडियो को प्लेबैक स्पीड बढ़ा करके देख सकते हैं, बट स्किप ना स्किप ना करें, ठीक है। और अपना जो है मार्क्स जितना अटेम्प्ट कर पा रहे हैं क्वेश्चन आप लोग नीचे कमेंट में बताएं ताकि मेरा भी हौसला बढ़ता रहे, ठीक है। तो चलिए तीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जानवर हड़प्पा संस्कृति में मोहर और टेराकोटा कला पर प्रतिनिधित्व नहीं किया है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गाय।
इकतीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा साम्राज्य एक प्रसिद्ध इतिहासकार रॉबर्ट सीवेल द्वारा लिखित फॉरगॉटन एम्पायर नामक पुस्तक से संबंधित है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, विजयनगर साम्राज्य। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, भारत में प्रथम बार राष्ट्रीय आय का अनुमान किसने लगाया था? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा दादा भाई नौरोजी, ऑप्शन ए। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध तख्त ए ताउस, तख्त ए ताउस यानी मयूर सिंहासन निम्नलिखित में से किस मुगल इमारत में रखा गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, दीवान ए आम, दिल्ली के लाल किले में। चौंतीस नंबर क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है, देख लीजिए तो फिर भी। भारत के औपनिवेशिक शासन के संदर्भ में निम्नलिखित घटनाओं पर विचार विचार करें, मतलब निम्न घटनाओं पर विचार करें। यहाँ पर के चारों घटना दिया गया है और बोला गया है कि घटनाक्रम का सही कला कलानुक्रमित कीजिए, मतलब सही घटना मतलब कब घटना जो पहले हुआ था उसको पहले और जो बाद में हुआ था बाद में कीजिए। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एक दो तीन चार, मतलब पहले मार्ले मिंटो का सुधार अधिनियम आया था, उसके बाद राजधानी का राजधानी का राजधानी का स्थानांतरण कलकत्ता से दिल्ली हुआ था उन्नीस सौ ग्यारह में। उसके बाद प्रथम विश्व युद्ध हुआ था। प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था आप लोगों को बताना है, और लखनऊ, उसके बाद लखनऊ पैक्ट आया था, तो ये कब आया था इसको भी आप लोगों को बताना है, ठीक है। तो चलिए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मिलान करने के लिए दिया है, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे दिया सूचीवन राजा और इसका साम्राज्य दिया गया है, ठीक है। तो आप लोगों को अपने से मिलान करना है, यहाँ पे बताया गया है। मैं अपना मिलान करते हैं, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मतलब ए का थ्री, ठीक है। यहाँ पे तीसरा पे चला जाएगा, मतलब प्रद्योता जो थे अवंती के। उसके बाद उदयन कहाँ के थे, तो उदयन वत्स। पर अजातशत्रु, तो अजातशत्रु जो थे मगध के राजा थे, और प्रसेनजित अवंती को हो जाएगा, ठीक है। सॉरी उस समय मैंने गलत बता दिया थोड़ा सा, यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा और मैं मिलान सही कर दिया हूँ, ठीक है। अब देख लीजिएगा आप लोग, तो यहाँ पे हो जाएगा आप लोगों को प्रद्योता का हो जाएगा अवंती, उदयन कहाँ का था तो वत्स, प्रसेनजीत कौशल का राजा था। उसके बाद अजातशत्रु का साम्राज्य कौन सा था, मगध साम्राज्य था। छत्तीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस भक्त संत ने प्रचार के लिए हिंदी का उपयोग किया? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा रामानंद, ऑप्शन सी। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, पहला भारतीय शासक कौन था जिसने सहायक संधि को स्वीकार किया? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हैदराबाद का निजाम। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस शैक्षणिक केंद्र का संबंध चंद्रगुप्त मौर्य के शिक्षक चाणक्य से था? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तक्षशिला से। और यहाँ पर देखिए प्रश्न में भी एक और क्वेश्चन क्लियर होता है कि चंद्रगुप्त मौर्य के शिक्षक मतलब कौन थे, तो चाणक्य थे। उनतालीस नंबर क्वेश्चन है, दक्षिण भारत के ताकोलम की प्रसिद्ध लड़ाई किसके बीच हुई थी? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चोल और राष्ट्रकूट।
चालीस नंबर क्वेश्चन है, किस कांग्रेस अध्यक्ष ने क्रिप्स मिशन और लॉर्ड वेवेल दोनों के साथ बातचीत की थी? अब अबुल कलाम आज़ाद ने। राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए। इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका कथन था कि भाग्य सब कुछ निर्धारित कर भाग भाग्य सब कुछ निर्धारित करता है, आदमी शक्तिहीन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, आजीवक ने। फिर आ गया यहाँ पे कला कलानुक्रमी करने के लिए यहाँ पे, ठीक है, कौन युद्ध पहले हुआ था आप लोग यहाँ पे देख लीजिएगा और इसका राइट आंसर बताइएगा आप लोग नीचे कमेंट में, नहीं तो मैं इसका राइट आंसर बता देता हूँ, आप लोग बताना है कि कब हुआ था, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बता दूँ यहाँ पे राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए, पहले हो जाएगा खनवा का युद्ध, उसके बाद हो जाएगा घाघरा की लड़ाई, उसके बाद चौसा का युद्ध, उसके बाद होगा सामूगढ़ की लड़ाई, ठीक है। तो आप लोगों को कौन कब हुआ था आप लोगों को बताना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष की अवधि के दौरान निम्नलिखित में से कौन सेंट्रल हिंदू स्कूल शुरू किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एनी बेसेंट। अब क्वेश्चन का लेवल कुछ बढ़ गया है, ठीक है। अब यहाँ पे आया है कि जिस कालानुक्रमिक क्रम क्या है जिसमें भारतीय संघ में पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया है। तो इन चारों राष्ट्र जो राज्य हैं इनको पूर्ण राज्य का दर्जा है, बट किसको पहले दिया गया है आप लोगों को देखना है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर मैं बता देता हूँ, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी पहले आंध्र प्रदेश को, उसके बाद महाराष्ट्र को, उसके बाद नागालैंड, उसके बाद हरियाणा को मिला है। अगला क्वेश्चन भी वैसे ही है कि विदेशी आगंतुकों पर भारत के, के लिए विचार करें, मतलब सबसे पहले भारत में कौन आया था? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा पैंतालीस, क्या इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले कौन आया था? मेगस्थनीज, उसके बाद कौन आया? फहान, उसके बाद आया हुएनसांग, उसके बाद आया सबसे लास्ट में अलबरूनी। यानी सबसे पहले इस ऑप्शन के अनुसार मेगस्थनीज आया, उसके बाद उसके बाद मेगस्थनीज के बाद हुएनसांग, उसके बाद फहान आया। सॉरी यहाँ मैं गलत बता रहा हूँ, ठीक है। पैंतालीस का यहाँ सी तो होगा, ठीक है। तो यहाँ पर पहले चार मतलब मेगस्थनीज आया, उसके बाद फहान आया, उसके बाद हुएनसांग, उसके बाद अलबरूनी आया था, ठीक है। चलिए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। छियालीस नंबर क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत के तुगलक वंश का अंतिम शासक कौन था? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, महमूद शाह तुगलक। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही ढंग से मिलान नहीं है? मतलब इस जो जोड़ा दिया गया है तीन सही है बट एक गलत है। तो यहाँ पे जो गलत है मैं बता देता हूँ option C, Congress social party का गठन जो है उन्नीस सौ अड़तीस में नहीं हुआ था। तो इसका कब हुआ था आप लोगों को नीचे कमेंट में बताना है। बाकी सब तीनों सही है। पूर्ण स्वराज्य का प्रस्ताव उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। सरदार भगत सिंह की शहादत उन्नीस सौ इकतीस में तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को, उसके बाद शिमला समझौता उन्नीस सौ पैंतालीस में हुआ था।
अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा स्वामी दयानंद सरस्वती, ऑप्शन बी। उनचास नंबर क्वेश्चन है, प्राचीन काल में सौ मम्मियों के रूप में कहाँ संरक्षित किए गए थे? यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, मिस्र में। पचास नंबर क्वेश्चन है, किसके द्वारा रामकृष्ण मिशन की स्थापना की गई? सॉरी, यहाँ पे किस राम किसके द्वारा रामकृष्ण मिशन की स्थापना कई देशों और भारत के कुछ हिस्सों में की गई? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन डी, स्वामी विवेकानंद। तो ये क्वेश्चन जो पचास नंबर आप लोग देख रहे हैं या सुन रहे हैं, ये बहुत ही घुमादार क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पे रामकृष्ण मिशन देख करके लोग मार देते हैं रामकृष्ण परमहंस, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका गलत, ठीक है। तो इक्यावन नंबर क्वेश्चन पर हम चलते हैं। अब क्वेश्चन अब थोड़ा टफ आ रहे हैं, तो आप लोग प्ले की स्पीड बढ़ाइए या कैसे भी करके देखते रहिए, ठीक है। इक्यावन नंबर क्वेश्चन है, कौन सी स्वतंत्रता भारतीय संविधान द्वारा नागरिकों को नहीं दी गई है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा हथियारों के साथ शांति से इकट्ठा होना, और बाकी सब ये जो है आप लोग स्वतंत्रता प्रदान है। मतलब कि यहाँ पे दूसरा है कि पूरा भारत में मतलब घूमत रहा स्वतंत्रता रूप से, बट पर नागालैंड मत घूमे चल जाइए लोग। चलिए बावन नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम। निम्नलिखित में से कौन लोकसभा के बारे में गलत है? ये क्वेश्चन यहाँ से टफ होने लगा, ठीक है, तो आप लोग देखते रहिएगा अच्छे से। ये क्वेश्चन याद करने लायक भी है, क्योंकि यहाँ पे बोल रहा है गलत है, ठीक है। सही पूछता तो एक बार मार देते, बट गलत छटना है, मतलब तीन को सही है एक गलत है। चलिए हम इसका राइट आंसर बता देते हैं। गलत जो है एंग्लो इंडियन समुदाय द्वारा दो सदस्य चुने जाते हैं, बहुत गलत, यही गलत है, बाकी सब तीनों सही है, ठीक है। तो इसको सही वाले को भी याद कर लीजिएगा, इससे भी क्वेश्चन बन सकते हैं। तिरपन नंबर क्वेश्चन है, कोलेजियम प्रणाली शब्द हाल ही में अखबारों में देखा गया, यह शब्द किस क्षेत्र से संबंधित है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, न्यायपालिका। चौवन नंबर क्वेश्चन है, मूल्यों में कौन सा एक है भारतीय संविधान का अर्थ पूर्ण स्वतंत्रता और सर्वोच्च अधिकार? तो देखिए यहाँ पे मेरे से भी ऊपर, मतलब मेरे मतलब ऊपर टफ कर रहा है, ठीक है, मेरा भी मेरे से भी ये क्वेश्चन टफ कर रहा है, तो अब ऑप्शन देख करके बताना पड़ रहा है ज़्यादातर। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, संप्रभुता। पचपन नंबर क्वेश्चन है, संविधान का पालन एवं इसके आदर्श और संस्थान का सम्मान करना है। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा पचपन का डी, स्वाभाविक इच्छा। छप्पन नंबर क्वेश्चन है, भारत के पूर्व राष्ट्रपतियों में से एक थे प्रख्यात वैज्ञानिक, मतलब कौन प्रख्यात वैज्ञानिक थे? तो ये कौन नहीं जानता है कि ऑप्शन सी सही हो जाएगा, A P J Abdul Kalam. संतावन नंबर क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रपति खाली स्थान की सलाह पर अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत आपातकाल की घोषणा कर सकता है, मतलब किसकी सलाह से? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा कैबिनेट कैबिनेट की सलाह से। अंठावन नंबर क्वेश्चन है, पहली बार किसके द्वारा भारतीय विधायिका को द्विसदनीय बनाया गया था? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के तहत।
उनसठ नंबर क्वेश्चन है, विशिष्ट संघीय राजकोषीय संबंधों पर भारतीय राष्ट्रीय राष्ट्रपति को सिफारिश किसके द्वारा दिया जाता है? यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, वित्त आयोग। साठ नंबर क्वेश्चन है, निन्यानवेवां संविधान संशोधन एक्ट हाल ही में खबरों में था, यह संबंधित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, न्याय राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग। इकसठ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे मौलिक अधिकार के प्रवर्तन के लिए न्यायालय जारी कर सकता है? तो क्या जारी कर सकता है? तो एक रिट, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सात मई 2015 को लोकसभा ने किशोर आयु को 18 वर्ष से घटाकर कितना कर दिया है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 16 वर्ष। तो यहाँ से एक बात देखिए, आप लोग कुछ भी गलती करेंगे तो नवयुवक में जब ही आएंगे 16 वर्ष के होंगे तब, ठीक है। 16 वर्ष से एक दिन ज़्यादा हुआ तो आप नवयुवक में नहीं गिने जाएंगे। भारत के संविधान की किस अनुसूची में कई राज्यों के जन अनुसूचित क्षेत्र अनुसूचित क्षेत्र के प्रशासन और नियंत्रण लिए विशिष्ट प्रावधान है? यहाँ पे इसकी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पांचवा अनुच्छेद, पांचवी अनुसूची। अगला क्वेश्चन थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। निम्नलिखित प्रधानमंत्रियों में से कौन लोकसभा में अविश्वास वोट का सामना करने से पहले इस्तीफा दे दिया? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा चौधरी चरण सिंह, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में समान कार्य के लिए समान वेतन सुनिश्चित करता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांत। बट इसी नियम को लेकर के और रणवीर सिंह जी कहिए कहिए मतलब आंदोलन कर रहे हैं, बट कोई सुनिए नहीं रहा है। तो आप लोग भी उनको सपोर्ट करते रहिए, मैं भी करते रहूँगा, ठीक है, जहाँ तक हो सके वहीं तक। छियासठ नंबर क्वेश्चन है, प्लेट टेक्टोनिक्स क्या है? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा महाद्वीपों को आलंबन देने वाले प्लेटों में गति। सड़सठ नंबर क्वेश्चन है, मृदा अपरदन के कारण शीर्ष मिट्टी के ह्रास का प्रमुख कारण है। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका कारण जो मृदा अपरदन का वनों की कटाई है, ऑप्शन सी। अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, हमारे देश की एक लंबी नदी जो उत्तर पूर्व से होकर बहती है। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ब्रह्मपुत्र। उनहत्तर नंबर क्वेश्चन फिर आ गया, ठीक है, नहीं है वाला। थार रेगिस्तान का सच क्या नहीं है? तो यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा, बिना बारिश के भी हमेशा पानी की धाराएं उपलब्ध। बिना पानी होले धारा थोड़ा ना बरसेगा, तो वहाँ बोल रहा है कि बिना पानी होले धारा उपलब्ध हो जाता है, ठीक है। सत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम आगे। शिव सुंदरम जलप्रपात किस नदी मार्ग में स्थित है? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कावेरी। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है, भारत एक भारत का एक राज्य बांग्लादेश से तीन तरफ से घिरा हुआ है, वह कौन सा राज्य है भैया? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, त्रिपुरा। बहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं, पूर्वी और पश्चिमी घाट किस पर मिलते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इलायची हिल्स।
मेरे को भी हकीकत बता रहा हूँ, मेरे को भी इसमें बहुत ही नया क्वेश्चन लग रहा है, जब मैंने पढ़ा ही नहीं है कभी, ठीक है। जैसा कि ये क्वेश्चन अभी इलायची हिल्स के बारे में पढ़ा, ठीक है। वीडियो देखना पड़ेगा मेरे को, मतलब सर्च करके गूगल से इसके बारे में जानकारी लूँगा। जो कुछ भी नया मिलता है उसके बारे में पढ़ लेना चाहिए, गूगल करके या यूट्यूब कहीं से भी कर लीजिए, ठीक है, पर जानकारी ले लेना चाहिए। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे, सिंधु नदी का उद्गम कहाँ से हुआ है? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा कैलाश रेंज। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है, नेप ज्वार चांद के कौन से चरण के दौरान होता है? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पहली और तीसरी तिमाही। अब टाइम ज़्यादा हो रहा है, ठीक है, वीडियो ज़्यादा लंबा हो रहा है तो इसलिए शॉर्टकट मार मार रहा हूँ, ठीक है। यहाँ संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा पुरस्कार दो हज़ार पंद्रह खुले खुले में शौच को ख़त्म करने के लिए किसे दिया गया है? नादिया, पश्चिम बंगाल में। छिहत्तर number question, champion league trophy किसके लिए दी जाती है? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा सॉकर में सबसे अच्छा क्लब, ऑप्शन ए। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है, राइडर कप किस खेल से संबंधित है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गोल्फ। सत्तर नंबर क्वेश्चन है, पाँच अप्रैल को बैडमिंटन खिलाड़ी जिसने जीता मले, मलेस, मलेशियाई ओपन, मलेशियाई ओपन पाँच अप्रैल को किसने जीता था? Carolina Marin. उनासी नंबर क्वेश्चन है, मर्डेका कप का संबंध किससे है? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, फुटबॉल। अस्सी नंबर क्वेश्चन है, मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2015 लंदन में 20 मई 2015 को किसे प्रस्तुत किया गया था? यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जॉर्ज। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में कौन सा राष्ट्रीयकृत बैंक है जिसमें सीईओ के रूप में एक महिला है? अब बताओ भैया कौन बैंक के पता कर जाओ। तो ये 2016 का है, तो इसे यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा जब क्वेश्चन पूछा है उसके अनुसार भारतीय स्टेट बैंक यानी एसबीआई। बिरासी नंबर क्वेश्चन है, किसी देश के लेन देन का रिकॉर्ड अन्य देशों के साथ माल और संपत्ति में माल और संपत्ति में खाली स्थान होता है। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा भुगतान संतुलन, ऑप्शन सी। तिरासी नंबर क्वेश्चन है, यूरो क्या है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एकल यूरोपीय मुद्रा, एकल यूरोपीय मुद्रा। चौरासी नंबर क्वेश्चन है, पुरी का जगन्नाथ मंदिर किसने बनवाया था? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा अनंत बर्मन चोडगंगा, ऑप्शन ए। यहाँ मेरे कुछ फॉल्ट लग रहा है, यहाँ पे अगर गलत होगा तो प्लीज़ नीचे कमेंट बताइएगा, ठीक है। अगर होगा गलत तो मैं डिस्क्रिप्शन में भी अपडेट कर दूंगा। पचासी नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में धारा छाछठ मीडिया विवाद में हो में रही है, किससे संबंधित है? ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर, सूचना प्रौद्योगिकी से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस आंदोलन में पहली बार गांधी जी ने भूख हड़ताल को एक हथियार के रूप में प्रयोग किया? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अहमदाबाद हड़ताल 1918 में।
और यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, ये सब जो दिया है, रॉलेट एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस में आया था, स्वदेशी आंदोलन उन्नीस सौ पाँच में हुआ था, चंपारण सत्याग्रह उन्नीस सौ सत्रह में हुआ था, ये सब सही है, ठीक है। बट क्वेश्चन के अनुसार जो आंसर पूछा गया है तो अहमदाबाद हड़ताल उन्नीस सौ अठारह होगा। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि रॉलेट एक्ट का कब हुआ था, मन कब आया था, स्वदेशी आंदोलन कब हुआ था, चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था, तो ये भी क्वेश्चन बन सकते हैं। सतासी नंबर क्वेश्चन है, प्रसिद्ध चीनी तीर्थयात्री ह्वेनसांग ने किसके शासन के दौरान भारत का दौरा किया? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त द्वितीय, ऑप्शन बी। अठासी नंबर क्वेश्चन है, दिल्ली में जामा मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा शाहजहां, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष में प्रारंभ किया गया था? यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उन्नीस सौ बयालीस एडी में। अगला क्वेश्चन है, इंडिका किसने लिखी थी? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा मेगास्थनीज ने। अगला क्वेश्चन है, गिद्धा, इक्यानवे नंबर, गिद्धा एक लोक नृत्य किसका है? तो ये राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पंजाब का। अगला क्वेश्चन बानवे number, the servants of India society की स्थापना किसने की? जी के गोखले, ऑप्शन बी, मतलब गोपाल कृष्ण गोखले। तिरानवे नंबर क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सारनाथ में। चौरानवे नंबर क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लॉर्ड डफरिन। अगला क्वेश्चन है, तीन आईएनए सैनिकों के प्रसिद्ध वाद में अधिवक्ता कौन थे? प्रसिद्ध यहाँ पे विवाद होगा, ठीक है, विवाद, विवाद में अधिवक्ता कौन थे? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, भूला भाई देसाई। ऑप्शन क्या हो जाएगा? भूला भाई देसाई। छियानवे नंबर क्वेश्चन देखते हैं, भारत में एक कारखाने में रोजगार के लिए न्यूनतम मान्य उम्र क्या है? ऑप्शन ए, चौदह वर्ष। वर्तमान लोकसभा का अध्यक्ष कौन है? मतलब एक, एक ग्यारह दो हज़ार चौदह को, ठीक है, तो कौन है? श्रीमती सुमित्रा महाजन, श्रीमती सुमित्रा महाजन, ऑप्शन ए। अंठानवे नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग है जो कृषकों के मन और आदर्शों को दर्शाता है? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, प्रस्तावना। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन है, एक राष्ट्रपति अध्यादेश कब तक लागू रह सकता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, छः महीना। हीराकुंड बांध किस नदी पर बनाया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, महानदी पर। ठीक है, तो हम इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। आशा करता हूँ आप लोगों को मदद मिली होगी। तो प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिएगा, कोई सुझाव देना चाहते हैं तो नीचे कमेंट कीजिएगा, ओके, रिप्लाई दूंगा जरूर, ठीक है। और अपना स्कोर भी नीचे बताते चलिएगा। ओके, thank you, जय हिंद, जय भारत।